अंकलीकर परंपरा के चतुर्थ पट्टाचार्य 108 आचार्य श्री सुनील सागर जी महाराज के अलौकिक आशीर्वाद का दिव्य चमत्कार। एक कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट हुई नेगेटिव। जय जिनेंद्र, मैं अभय जैन, आप देख रहे हैं जिनागम। साधु संतों की तप और साधना सचमुच अलौकिक होते हैं। इनके आशीष मात्र से ही सारे रोग और बाधाएं खत्म हो जाती हैं। ऐसा ही कुछ नज़ारा देखने को मिला बांसवाड़ा में। घटनाक्रम 13 जुलाई को प्रारंभ होता है, जब कुवैत से सैंतालीस लोगों का समूह जयपुर होते हुए बांसवाड़ा पहुंचता है। समूह के सदस्य और आचार्य श्री के परम भक्त मनोज जैन ने बताया कि बांसवाड़ा पहुंचने के दो से तीन दिन बाद सभी के कोरोना की जांच के लिए सैंपल लिए गए, जिसमें एक सदस्य की रिपोर्ट पॉजिटिव आई और चार लोगों की रिपोर्ट को पेंडिंग में डाला गया, जिसमें मनोज जैन निवासी खेमरा भी शामिल थे। इस भीषण कष्ट के समय मनोज जैन ने अपने गुरुदेव आचार्य श्री सुनील सागर जी महाराज के संघस्थ अनिल भैया, प्रशांत भैया, अमृता दीदी, श्रेणिक भैया के माध्यम से गुरुवर का आशीष लिया। गुरुवर ने भी दोनों हाथ उठाकर उन्हें आशीष दिया। उसके बाद जो कुछ हुआ वह सबको चकित कर गया। 20 जुलाई को पुनः जांच में चारों की रिपोर्ट नेगेटिव आई, वहीं एक पॉजिटिव की रिपोर्ट भी नेगेटिव आई। सभी का यही मानना है कि यह सब गुरुदेव के आशीर्वाद का ही चमत्कार है। सही कहा गया है, भक्ति में बहुत शक्ति होती है और गुरुवर हमारी सभी पीड़ा, सभी कष्टों को दूर करते हैं। जैन धर्म की ताज़ा खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। कैमरामैन प्रवीण के साथ मैं अभय जैन।
परंपरा को आगे बढ़ाने का संकल्प है हमारा, क्योंकि आपकी उम्मीद पर टिका है परिवार हमारा। अमर भारती एक उम्मीद, जज्बा बुलंद हौसलों का, जज्बा भारत के निर्माण का।